तो बाईयों जे जो रित्व नाम की उरत है जिसने ट्यूट किया था कि शत्रियों की लड़किया जिसके बारे में गलट टिपनी की तो मैं इसको पूछना चाता हूँ मेरी बात तू दिमाग लगा कर सुन ठीक है तू कौन है पहले जे पता रठोर तो राइबूत होते हैं और दूसरी बात तुझे पता है कि सबसे पहले किस से किस की शादी हुई थी सबसे पहले बपा रावल अर्ब तो स्थात्मी सदी में आये थे जब बपा रावल का टाइम था बपा रावल के टाइम 35 अरभियों की शादी बपा रावल से हुई थी ठीक है उसके बाद बपा मुगल टाइम में बाबर बाबर ने अपनी बेटी की शादी दरामचद चीबत से करवाई थी इस पर हम पहले भी विडियो बना चुकी है वो हुई थी मुगलों और राइपुतों में पहली शादी ठीक है अगर तू अर्बों की बात करेगी अर्बों की बपारावल के साथ ह हुई थी ठीक है लेकिन राइपुतर खेल बनाते थे उसको भी उस दोनों ने रखेल बनाकर रखा जो अफगानी पठान हैं वो पपारावल की इन्हीं बीबियों से निकले हैं साधमी सदी से ठीक है कहानी बताता हूं अलावदिन खिल जी और बीरम देव चोहान की जालोर उसने क्या कहा था तेरे खुपड़े में जे बात बर ले उसने कहा था कि मामो लाजे बाटियां कुल लाजे चोहान जे मैं परनू तुरकनी मेरी मेरे जो मामा है वो बाटी राइबुद हैं और मैं खुद चोहान राइबुद हूँ तो फिर मैं किसी से शादी कैसे कर सकता सूरज उदर का उदर हो जाएं लेकिन मैं शादी नहीं करूंगा अपने शत्री कुल में करूंगा ठीक है और तू मान सिंग की जोदा अकवर जैसी फरजी कहानी बताती है अगर वो फिलम ही नहीं बनती तो तुम्हें पता था कि क्या शादी हुई थी जा नहीं हुई थी वो सकती है तो ही नहीं सकता ठीक है शत्रियां अपने बेटियों के साथ क्या करते थे बहुं सबको पताई है ठीक है हमारी शान थी शत्रानिया राई-बुतانियां अगर हमने शादिक ही लेकिन तुम लोग जो टिपनी करते हो तुम तो मजदूर थे तुम तो मुझराब आले थे तुम कौन से थे जो जit टिपनी करें राइबू जए इन से पुछ न जाता हूं कि तुम लोग कोन थे तुम हमारी हबेलियों में काम करते हैं वर्कर थे तुम तुम्हारी तो ऐसे ही मुगल उठा उठा कर ले जाते थे और शत्रिय शुड़ा कर ले लाते थे ठीक है बीरम देव का चोहान का इतिहास पढ़ लो तुम जो बड़ी बड़ी बातें करते हूँ आज